काहरे बन खोजन जाए काहरे बन खोजन जाए सरब निवासि सदा लेपा तो ही संग समाई काहरे बन खोजन जाए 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 बास बसत है मुकरम हे जैसे छाए तैसे ही हर बसे निरंतर काहरे बन खोजन जाए जाए सरब निवासी सदा अले पा तो ही संग समाई सर्ब निवासी सदा लेपा तो ही संग समाई काहरे बान खोजन जाए काहरे बान खोजन जाए काहरे बान खोजन खोजन जाए बाहर पीतर एको जानों ए गुर ज्ञान बताई जननानक बिन आपाचीने मिटन परम के काई सर्ब निवासी सदा लेपा तो ही संग समाई काहरे बन खोजन जाई काहरे बन खोजन जाई काहरे बन खोजन जाई स्री गुरु तेग बहादर जी महराच इस पावन पवित्र शब्द में कह रहे हैं काहरे बन खोजन जाई क्यूं जाते हो जंगल में धूंडने के लिए सरव निवासी सदा अलेपा जो सरव में रहता है और सदा अलिप्त रहता है तो ही संग समाई वह पारब्रम परमत्म तेरे ही संग तो समाया हुआ है उधारंडे के सद्गुर जी कहते है पोहप मद जियों बास बसत है जैसे फूल के अंदर खुश्बु रहती है मुकर माहें जैसे च्छाई जैसे शीशे में हमारी छवी बनती है तैसे ही हर बसे निरंतर ऐसे ही प्रभु हमारे ही भीतर निरंतर मने हमेशा सदा रहते है इसलिए कात ही खोजो भाई इसलिए बाहर नहीं अपने ही मन के अंदर खोज करो बाहर पीतर एको जानो जितना परमत्मा तुम्हारे भीतर है उतना ही वो बाहर भी है ए गुर ग्यान बताई गुरु का ग्यान यही हमको प्रकाश दे रहा है पर यह प्रकाश की अनभूती तब तत नहीं हो सकती गुरु देव आखरी पंक्ती में कहते है जन नानक बिन आपा चीने जब तलक तुम अपने आप की खोज नहीं कर लोगे अपने आपको जान नहीं लोगे मिटे ना परम की काई तब तलक ये अज्ञान ये परम तेरे अंदर से छूटेगा नहीं जैसे काई जल के उपार आ जाए तो फिर जल दिखाई नहीं देता ऐसे मन के अंदर आया अज्ञान अपने आपका अज्ञान हमें परमत्म देखने नहीं देगा इसलिए पहली सीड़ी अपने आपको जानो अपने आपको खोजो और जिस दिन अपने आपको खोज लोगे वहीं ठीक वहीं परमत्म तुमको मिल जाएगा काहरे बन खोजन जाई काहरे बन खोजन जाई